त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को सकुशल संपन्न कराए जाने के लिए प्रशासन द्वारा अपराधियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है, जहां जालौन के रेडर थाना क्षेत्र के जंगलों में कुख्यात बदमाश की सूचना मिली तो पुलिस ने दबिश दी, जिसके बाद पुलिस और बदमाशों के बीच जोरदार मुठभेड़ देखने को मिली।
पंचायत चुनाव को शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराने को लेकर जालौन पुलिस लगातार अभियान चला रही है, जहां अपराधियों की धरपकड़ के लिए सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है, जिसके तहत मुखबिर की सूचना पर जब जालौन पुलिस रेंडर थाना क्षेत्र के जंगलों में पहुंची तो वहां छिपे एक कुख्यात बदमाश ने पुलिस पर फायरिंग करना शुरू कर दिया। जवाबी फायरिंग करते हुए पुलिस ने बदमाश को गिरफ्तार कर लिया। जी हां, जिसके पैर में गोली लगी। हालांकि मुठभेड़ में किसी भी पुलिसकर्मी के घायल होने की सूचना नहीं है। गिरफ्तार किए गए बदमाश को पुलिस ने कड़ी सुरक्षा व्यवस्था में इलाज के लिए जिला अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों द्वारा बदमाश का इलाज किया जा रहा है। बदमाश का नाम भूपेश कुमार गुर्जर है, जो कि ग्वालियर मध्य प्रदेश का रहने वाला बताया जा रहा है।
त्रिस्तरीय पंचायत चुनावों को सकुशल संपन्न कराने के लिए किए जा रहे फ्लैग मार्च के दौरान आज उस समय एक अहम सफलता हाथ लगी है, जब एसओजी और सर्विलांस टीम की संयुक्त कार्रवाई में एक कुख्यात बदमाश को मुठभेड़ में गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार किए गए बदमाश के बारे में बताया गया कि ग्वालियर क्षेत्र का रहने वाला है और भूपेश कुमार गुर्जर इसका नाम बताया गया है, जो पंचायत चुनावों में गड़बड़ी फैलाने के उद्देश्य से यूपी की सीमा में चोरी छुपे दाखिल हुआ था। आज मुखबिर की सूचना पर स्थानीय पुलिस और एसओजी और सर्विलांस की टीम ने संयुक्त कार्रवाई करके उसको अभी अभी कुछ देर पहले मुठभेड़ में गिरफ्तार किया है। उसके पैर में गोली लगी है और उसको आनन फानन में इलाज के लिए जिला चिकित्सालय पहुंचाया गया है, जहां पुलिस की देखरेख में उसका इलाज चल रहा है।
जालौन से Devesh Kumar Swarnkar की रिपोर्ट।